इस मंदिर में काले राम जी की मूर्तियां यानि के भगवान राम की मूर्तियां स्थापित है और ऐसी धार्मिक मानेता है कि इन मूर्तियों के स्थापना वीर विक्रमादित ने की थी अपने अयुध्या यात्रा के दोरान, हाला कि ऐसा कहा जाता है कि अयुध्या पर जब प्रवाहित कर दिया लेकिन सेकड़ों साल बाद एक महराश्यन ब्रामःड को इन मूर्तियों के बारे में पता चला और जहाँ पर इन मूर्तियों को प्रवाहित किया गया था सहस्तरधारा में वही से यह मूर्तियां उनको मिली और फिर से इस मंदिर में काले राम जी की प्र माले रंकी हैं और सम्भ pénित है यह पहला एंसा मंदिर है उनदी। यह है और इसी वज़त से इस मंदिर को काले मंदिर काई और के मुख्य पुजारी महरा जी इस वकामिंशा मैं मुझूद और मेंसा घ्राव मानिता भी हैं याई फोरा सब ऐसे किमी தरब अ जाहिए लेकिन आपसे जानना चाहेंगे कि क्या आखिर धार्मिक मानेता क्या है इस मंदिर की और काले राम जी की मूर्तियां कब से यहां पर श्री राम जन्भूमी पर उजयन के महाराज विक्रमा दित्री जी ने जो मंदिर स्थापिट किया वो लगभग डेढ़ हजार वश अपने पूर्वसों होगे हैं पंद्रा सो अठाइस स्थी में बाबर वाच्छा ने इस एरिया पर आक्रमन किया और राम जन्भूमी मंदिर उस समय भी प्रसिद्य था और आज भी प्रसिद्य है तो इसलिए पहला आक्रमन उसका स्री राम जन्भूमी पर तो वहां विग्रह जो को सुरक्षित रखने की रिष्टी से उन्होंने बगवान की विग्रह को स्री सहत्रधारा तीर्थ में प्रवाइट और मंदिर खाली कर दिया और यह कहा जाता है कि उस मंदिर में चार द्वार और उन चारों द्वारों पर एक एक पुजारी खड़ा हो गया और उन्होंने यह कहा कि जब तक हम जीवीट हैं आप मंदिर के गर्भगरह में प्रवेश्च नहीं कर सकते हैं और फिर उन्होंने उन चारों ही पुजारियों का कथल कर दिया और मंदि प्रिवेश किया उन्हें मूर्टि यहों प्राप्ट ѓही कि इवल खाली बिलडिंग ही प्राप्ट हुए ऑउसको इसको भिरा विश्व संते में जो सरी में प्रवाइद किया गया वो लगभग 220 वर्ष भगवान नदी में थे 1528 से लेकर इस्वीशन 1749 थे फिर 1749 के आसपास की घटना है कि महराश्ट के रहने वाले एक संत हुए पंडित नरसिम और मोगे जिक वो नदी के किनारे रहकर तपस्या करते थे और तपस्या करत समय उनको भगवान का दर्शन और आदेश्वा नागेशन सन्निधों तत्र इमाम मुर्तिन के योजय तत्रईव ममसानिध्यम सदा भौतते अभी आपने यहां पीछे नागेश्वनाजी का दर्शन किया होगा नागों से आविष्टित होने के कारण इन्हें नागेश्वन सबसेनात कहा जाता है और भगवान के पुद्ध लवकुष्ट के दौरा इस थापना की गई है तो उनके पास में सथापना की करने के लिए उन्हें आदेश हुआ फिर दूसरे दिन स्नान करने के लिए वो नदी में गया और वहां पर नदी में यह विग्रह उने प्राप् तो अब महात्मा जी के मुख से उद्गार निकला तो वही उनका नामकरण हो गया अब चूकि संत सत्पुरुष ने नामकरण कर दिया तो पिछले पहने 300 साल से हम इनको काले राम जी कहें वैसे इनका प्राचीर नाम विष्णुहरी है जब यह श्रीराम जन्मभूमी पर थे तो विष्णुहरी नाम से पूजी थे क्योंकि आयोध्या में सब्त हरी हैं विष्णु हरी धर्म हरी चक्रहरी बिलवहरी गुप्त हरी पुण्य हरी चंद्राई तो यह जन्वभूमी पर थे तो विष्णु हरी नाम से पूजी थे परंट यहां आने के बाद पिछले पौने तीन सो साल से हम इन्हें काले रांगे क मूर्कियों की विशेष्टा यह है कि यह मध्य में भगवान राम है बाई तरफ माता जानकी है दाने तरफ लक्ष्मण जी है एक तरफ भरजी और एक तरफ शत्रुगर्गाजी और संपूर्ड विग्रह एक अखंड शाली ग्राम शिला में है अलग-अलग मूर्किया नही यह लक्ष्मण जी ने छत्र लिए भगवान के सुब्रत शत्र बेल्खांचमण जी के हाथ में मृह तäreल है और शुक्लपृत्य नियकर में और होता है और करन तों कि अभ्या नहीं प्रपश्न और वापस अपनी सेना में आ थे तो इसलिए हनुमान जी का दुरलब दर्शन भी यहाँ पर तक्षणा भिमों को देवी सुरूप में हनुमान जी का यहाँ पर दर्शन प्राफ्ट होता है ऐसा इस पंदिर की विशेश्चा है तो मतलब हम यह है कि जो मूर्तियां यहाँ पर अस्थापित हैं विक्रमा दित्य ने इन ही मूर्तियों को श्री राम जनम भूमी में इस्थापित किया था लेकिन वहाँ पर जब मुगलों का आक्रम होगा तो इसको सर्वी प्रवाहित किया गया और बात में मिलने पर इन मू पूर्तियां काले पाशान में भी ऐह खाले पास आए हो भी जब देनी मंदिर के दर्शनों आपको आयोध्या में सिंगाइसन करेशानीihat रांज्यांन की है यहां लक्षमन घाठ पर लक्षमन जी का विगरह है को ही ऐना साथ में हैं फैसा बाद की तो यह तीन आयुद्या में हैं एक फैजाबाद में और एक मध्यप्रदेश में है ठीकमगड़िले में जो रामराजा का मंदिर कहा जाता है गणेश कुमरी देवी ने उस्थापना की थी यहां से मूर्तियां उन्हें भी सरीव में प्राप्त होई थी और उसकी स्थापना उन्हें और आज जो यहां कनगभौन का दर्शन आप कर रहे हैं वो उसी रानी के द्वारा बनवाया गया सन 1887 में मंदिर है जो यहां पर कनगभौन के रुप में विद्यमाग है तो यहां का भी मूल विग्र जो वहां पर है टिकमगड़ में है वो काली पाशाण में तो विक्रमा आज के 2000 पहले यह साथ मंदिर थे आज साथ के साथ हजार हो गया उससे भी अधिक हैं तो प्रमुख मंदिर आज भी यहीं है विक्रमा दीते द्वारा साफिर जन्म भूमी उस समय भी परसीदिती आज भी परसीद है परन्तु वहां पर आज भी उसके पीछे भूमी शब्त कहा जाता है राम जन्म भूमी मैं क्योंकि हम महाँ अभी तक जो दर्शन करते थे जो लडाईयां लड़ते थे वा भूमी के लिए भी के लिए श्वारा भूमी का महत्म अर्भूमी के लिए मंदिर नहीं किया मंदिर भूमाना होता तर्य हैं में बहुत सारे मंदिर म hypoth Beim míं ह हमारी है और उस भूमी के लिए हिसारी लड़ाई लड़ी और इसलिए आज भी उसका नाम करन राम जन्म भूमी ही है भूमी शब्द उसमें राम जन्म मंदिर नहीं कहा जाता राम जन्म संस्थान नहीं कहा जाता राम जन्म भूमी कहा जाता है तो वहां पर भूमी का दर्श जो भगवान की प्रतिमा स्थापित है दरसल इस प्रतिमा को लेकर ऐसी मानिता है कि जब वीर विक्रमा दित्य ने यहाँ पर राम मंदिर का निर्मार करवाया उसका जिर्नोधार करवाया तो इन ही मुर्तियों को राम मंदिर में स्थापित किया गया लेकिन 1528 के आसपास स्थापित किया गया और देखा जाए तो हर रोज हजारों की तादात में जो शधालू है इस मंदिर में आते हैं शीज जुकाते हैं और ऐसी मानिता है कि अपनी अयुध्या यात्रा के दोरान अगर कोई श्रधालू यहाँ कर काले राम जी की दर्शन और